नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका अपने YouTube channel simple pharmacy study में। दोस्तों, मौसम बदलने के कारण आपको सर्दी, जुकाम, बुखार और खांसी की समस्या बहुत ज्यादा हुआ करती है। आज के इस वीडियो में एक ऐसी सिरप है जो कि आप दो तीन बार ही पिएंगे और आपकी खांसी जड़ से बिल्कुल खत्म हो जाएगी। दोस्तों, बात करेंगे dextromethorphan hydrobromide and chlorpheniramine maleate syrup के बारे में। ये जो सिरप है ये मेडिकल स्टोर पे अपने कुछ पॉपुलर ब्रांड्स नेम से मिलती है, जिसमें से phensedyl dx syrup के नाम से मिल जाती है। एक सौ सत्ताईस रुपए की हंड्रेड एम एल बोतल आती है। इसके अलावा दोस्तों rexcof dx syrup भी आप ले सकते हैं। दोनों की जो मेडिसिन है वो सेम रहती है। वीडियो में आगे हम बात करेंगे ये दवा आखिरकार ये सिरप है क्या, कैसे काम करती है, किस खांसी को ठीक करेगी, कितनी मात्रा में सिरप को पीना है, कितनी बार पीना है, इसके साइड इफेक्ट क्या कुछ आते हैं, पूरी जानकारी मिलेगी, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक एंजॉय करते रहें। इसके अंदर जो dextromethorphan hydrobromide पड़ा हुआ है, बेसिकली ये कफ सप्रेसेंट है, जो कि क्या करता है, खांसी को रोकने का काम करता है। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर जो chlorpheniramine maleate है, ये बेसिकली एक एंटी एलर्जिक क्लास की दवाई है, जो कि आपके खांसी, एलर्जी और साथ ही साथ आपकी नाक जो बंद हो जाती है उसको खोलने का काम करती है। अब हम बात कर लेते हैं कि ये जो खांसी की सिरप है आखिरकार किस प्रकार की खांसी को ठीक करने का काम करेगी। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ज्यादातर लोगों को सूखी खांसी बहुत ज्यादा परेशान करती है, जिसको ड्राई कफ बोला जाता है। तो अगर आपको सूखी खांसी आ रही है, आप ये सिरप दो तीन बार पी लीजिए, आपकी जो जो है खांसी है जड़ से खत्म हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों कई बार क्या होता है, जब व्यक्ति को खांसी आती है, खांसी के साथ साथ में उसको सर्दी जुकाम जैसी समस्या भी रहती है, वहां पर उसके गले में बहुत ज़्यादा खराश रहती है, नाक बहुत ज़्यादा जो है बहा करती है, तो ये समस्याएं भी आपकी कम हो जाती हैं जब आप इस सिरप का उपयोग करते हैं। इसके अलावा दोस्तों एलर्जी के लक्षण जैसे कि आंखों से पानी आना, बहुत ज़्यादा छींके आना, इन सारी समस्याओं में भी आपको राहत मिल जाती है। कहने का मतलब ये जो सिरप है ये कहीं ना कहीं आपकी खांसी को बिल्कुल जड़ से ठीक करने का काम करेगी। बात कर लेते हैं इस सिरप को कैसे लेना और कितना डोज लेना है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसको आप खाना खाने से पहले या फिर खाना खाने के बाद ले सकते हैं। बात करें इसके डोज के बारे में तो सबसे पहले बात कर लेते हैं बच्चों की। तो जिन बच्चों की उम्र चार से छह साल के बीच में है उनको आप तीन से चार एम एल सिरप जो है सुबह शाम दे सकती हैं। इसके अलावा जिन बच्चों की उम्र 6 साल से 12 साल के बीच में है उनको आप 5 से 7 एम एल सिरप जो है दिन में दो बार दे सकती हैं। बात करें दोस्तों जिनकी उम्र 18 साल से ज्यादा है वहां पर आप 10 एम एल सिरप जो है सुबह शाम उपयोग कर सकते हैं। ऐसे आपको ये सिरप लेनी है और सिरप लेने के बाद एक बात बहुत ही खास याद रखना है, थोड़ी देर तक कुछ भी आपको खाना पीना नहीं है, वरना सिरप काम नहीं करती, ठीक है। इसके अलावा बात करें दोस्तों इसके साइड इफेक्ट के बारे में, तो साइड इफेक्ट में आपका पेट खराब हो जाना या फिर नींद ज्यादा आना, ये दो समस्याएं हो सकती हैं। इसके अलावा इतनी जल्दी इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं आता है। बात कर लेते हैं दोस्तों सेफ्टी एडवाइस की, कब इस सिरप का उपयोग नहीं करना है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इस दवाई से अगर आपको एलर्जी है तो वहां पर इसका उपयोग ना करें। कोई महिला प्रेग्नेंट है तो वहां पर अपने आप से सिरप ना लें। किसी को लीवर से संबंधित कोई गंभीर बीमारी है तो वहां पर भी अपने डॉक्टर से संपर्क करके ही इस सिरप का उपयोग करें। तो दोस्तों यही था आज का video dextromethorphan hydrobromide and chlorpheniramine maleate syrup के बारे में। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel simple pharmacy study को। जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।